प्यारे बच्चों नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो आज हम देखने वाले हैं चैप्टर नंबर फाइव का क्वेश्चन और आंसर। तो चलिए फिर इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। इसमें क्या लिखा हुआ है कि चूज द करेक्ट ऑप्शन, यानी कि आपको क्वेश्चन दिए गए हैं, फिर उसके नीचे ना चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तो आपको बताना है कि चारों में से कौन सा आंसर राइट होगा। तो चलिए हम एक एक करके सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। यहाँ पर क्या पूछा है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा ओशियन है जहां पर ये वाला जो करंट है ना, लेब्राडोर करंट, वो फ्लो करता है। तो चलिए बताइए ऐसा कौन सा ओशियन है, क्या वो पैसिफिक है, साउथ अटलांटिक है, नॉर्थ अटलांटिक है या फिर इंडियन ओशियन है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है नॉर्थ अटलांटिक ओशियन, ठीक है। तो देख सकते हो ये आपका सही आंसर है, टिक कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which current out of the following flows in the Indian Ocean, यानी कौन सा ऐसा करंट है जो इंडियन ओशियन में फ्लो करता है। तो चलो बताओ, ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट या फिर पेरू करंट या फिर साउथ पोलर करंट या फिर सोमाली करंट। तो कौन सा इसमें सही जवाब हो जाएगा आप लोगों का, तो ये होगा option fourth is the correct answer. देखो इसमें ये वाला ऑप्शन राइट होगा, ये थर्ड वाला, इसमें फोर्थ वाला। ओके चलो अगला सवाल देखते हैं, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। चलो देख लो इसमें क्या लिखा है कि which factor out of the following does not affect the region along the coast, यानी कि देखो जैसे यहाँ पे कुछ फैक्टर्स दिए गए हैं, आप देख सकते हो कौन कौन से फैक्टर्स हैं भाई, precipitation, temperature, land breezes and salinity, ठीक है। तो आपको क्या बताना है कि which factor out of the following, यानी इनमें से ऐसा कौन सा फैक्टर है, ठीक है, जो does not affect the region along the coast, मतलब जो ये कोस्ट होता है ना हमारा सी कोस्ट, राइट, वहां का जो रीजन है उसको मतलब कौन से फैक्टर्स ऐसे हैं जो अफेक्ट नहीं करते हैं। तो चलिए बताइए, यहाँ पर प्रेसिपिटेशन तो करता है, टेम्परेचर भी करता है, लैंड ब्रिजेस भी करते हैं, लेकिन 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 सैलिनिटी नहीं करता है। तो यही आपका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिएगा डी कि which of the following occurs in the area where the cold and warm, एक minute, which of the following occurs in the area where the cold and warm current meets, मतलब जहां पर ठंडा और ये जो गर्म करंट है दोनों आकर के मिलते हैं, राइट, तो वहां पे क्या होता है, वहां पे थिक फॉग जमा हो जाता है। मैंने आपको बताया था जब हम लेसन की स्टडी कर रहे थे, है ना, एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो आप देखिएगा, वहां पर हमने देखा था कि जहां पर वार्म करंट और कोल्ड करंट आकर के मिलते, मिलते हैं ना, वहां पर ये थिक फॉग जो है वो होता है, ठीक है। तो चलिए ये तो हमने देख लिया, आप देख सकते हो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हुआ। अच्छा इसमें एक और क्वेश्चन है, मुझे लगा बस इतने ही है, चलो एक और है, इसको भी देख लेते हैं। इसमें क्या लिखा है कि which of these following currents flows from the northern polar region up to Antarctica, मतलब इनमें से देखिएगा यहाँ पे कुछ करंट्स बताए गए हैं, तो आपको बताना है कि कौन सा ऐसा करंट है जो कहाँ से कहाँ तक फ्लो करता है, तो northern polar region up to Antarctica. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, डीप ओशन करंट्स, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
और यहाँ पर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टू की। तो इसमें क्या लिखा है कि आ, हमें बताना है कि कौन से यहाँ पे स्टेटमेंट सही है कौन से गलत है। जो गलत है उन्हें हमें सही करके लिखना है ठीक है? तो पहला यहाँ पे देखिएगा कि ocean currents give a specific direction and velocity to the water. बिल्कुल सही बात है ये जो Ocean Currents है ना वो क्या करते हैं वाटर को एक स्पेसिफिक डायरेक्शन देखते हैं एज वेल एज उसका जो स्पीड है वो भी उसको प्रोवाइड करते हैं। इसीलिए इसमें मतलब यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दिया है this is right. तो इसको आप लोग क्या लिखोगे कि ये हमारा राइट है, ठीक है? नेक्स्ट है कि the deep ocean currents flow with high velocity. यहाँ पर बोला गया है कि जो डीप Ocean Currents है ना, क्या वो हाई वेलोसिटी के साथ फ्लो करता है? तो इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया है ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। और इसका रीजन आप क्या बताओगे, यहाँ पर आप ये बताइएगा कि redistribution of water through deep currents takes around 500 years. मतलब देखो ना, redistribution of water through deep current, deep currents के थ्रू जो रीडिस्ट्रीब्यूशन होता है वाटर का, उसको होने के लिए लगभग 500 ईयर्स लग जाते हैं। यहाँ पे बोला है हाई वेलोसिटी है ना, तो ये तो मतलब कॉन्ट्राडिक्शन वाली बात बोल दी, इसीलिए ये आपका स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा, इसका सही आंसर ये होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। इसमें क्या लिखा है कि generally surface ocean currents are formed in the equatorial region. यहाँ पर ये बोला है कि अगर देखा जाए जनरली तो जो सरफेस Ocean Currents होते हैं वो फॉर्म होते हैं इन इक्वेटोरियल रीजन। क्या ये बात सही है? तो ये बात बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा इसका, देखो यहाँ से यहाँ तक लिखा हुआ है, मैं आपको बताती हूँ। The surface ocean currents flow from equator to the poles and from the poles to the equator and are formed in a region from sea level to the depth of 500 metres. यानी कि जो हमारे सरफेस Ocean Currents है वो कैसे फ्लो करते हैं, वो इक्वेटर से पोल की तरफ, पोल से इक्वेटर की तरफ, ठीक है। और ये लगभग मतलब 500 मीटर्स अगर हम सी लेवल से देखेंगे तो 500 मीटर्स तक की गहराई तक जाते हैं, उससे नीचे अगर आप गए तो वो तो डीप Ocean करंट हो जाएगा, वो सरफेस वाला नहीं होगा, ठीक है। समझ में आया? तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। Next question, ocean currents hold great importance for human life. बिल्कुल सही बात है, Ocean करंट जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं? बिल्कुल है ना, क्योंकि देखो होता क्या है, जब ये करंट्स यहाँ पे फ्लो कर रहे हैं, जैसे वार्म करंट कोल्ड करंट की तरफ जाती है, कोल्ड करंट वार्म करंट की तरफ जाते हैं, तो इससे क्या होता है, वहाँ पे पड़ने वाले जो रीजन है ना, वहाँ का टेम्परेचर, मतलब वहाँ का जो ये होता है, क्या कहते हैं इसको, एनवायरमेंट, ठीक है, वो हमें कैसा, मतलब वो हमारे लिए ऐसा अनुकूल हो जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई एक गर्म इलाका है, अब वहाँ पे जब ठंडी करंट्स आएंगी ना तो उस इलाके को थोड़ा, मतलब उसका जो टेम्परेचर इतना बढ़ा हुआ था उसको थोड़ा सा डाउन कर देंगी, है ना। तो इसीलिए Ocean Currents हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं। इसके अलावा जब शिप्स को आप चलाते हो, ठीक है, मतलब शिप्स हमारे पानी में चलते हैं ना, तो अगर Ocean करंट उसी डायरेक्शन में रहेगा और शिप भी उधर ही जा रहा है तो क्या होगा, जो शिप है ना उसका मतलब जो पानी की जहाज वगैरह होती है उसका फ्यूल भी सेव होगा, क्योंकि करंट भी ऐसे ही जा रही है और शिप को भी आप इसी डायरेक्शन में लेकर के जा रहे हो, तो इसमें आपको ज़्यादा फ्यूल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि Ocean करंट जो है वो यो ह्यूमन लाइफ के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है।
Next, the movement of iceberg is not dangerous for water transport. यहाँ पर ये लिखा है कि जो आइसबर्ग होते हैं, यानी जो बर्फ के बड़े-बड़े टुकड़े होते हैं, ठीक है, वो वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए खतरा नहीं होते हैं। क्या ये बात सही है? बिल्कुल गलत है। मैंने आपको बताया था कि जो आइसबर्ग होते हैं ना, अगर वो बीच में आ गए और मान लीजिए इधर से शिप जा रही, वो इतने छोटे-छोटे नहीं होते, बहुत बड़े-बड़े पहाड़ जैसे होते हैं, ठीक है। तो अब वो आइसबर्ग यहाँ पे आ चुका है बह करके, अब सामने से शिप आ रही है, तो जब उसमें टकराएगा, टक्कर होगी, तो वो खतरा उत्पन्न करेगा कि नहीं? बिल्कुल करेगा, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने जो बोला है ना, दिस इज रॉन्ग, ये स्टेटमेंट आपका क्या है बच्चों, गलत है, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? देखो, the movement of iceberg is dangerous for water transport, right. If iceberg, अगर आइसबर्ग क्या होता है, आ जाता है मरीन रूट्स में, मतलब जहाँ से शिप जा रही है उधर ही वो आ जाता है, तो they are hazards to the ship, यानी कि वो शिप्स के लिए कैसा होता है, जन, अ, क्या था, डेंजरस होता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि water becomes warm near Brazil due to ocean currents, on the other hand it becomes cold near African coast. तो क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। यानी यहाँ पर ये बोला है कि जो वाटर है ना, वो क्या होता है, वो वार्म हो जाता है, कहाँ पर, near Brazil due to ocean currents, यानी ब्राजील के पास में Ocean Currents के कारण वहाँ का जो पानी है वो गर्म हो जाता है, वार्म हो जाता है। फिर दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो अफ्रीकन कोस्ट का जो, अ, वाटर है वो कोल्ड हो जाता है, राइट। अफ्रीकन कोस्ट के पास वाला जो, मतलब उसके पास में जो वाटर है वो कोल्ड हो जाता है। तो क्या ये बात सही है? जी बिल्कुल सही है। तो आप ना राइट पे टिक कर लेना। देखो यहाँ पे राइट लिखा हुआ है, इसमें कुछ टिक करने की जरूरत नहीं है, राइट और रॉन्ग बताना था, हमने बता दिया। चलो अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री की। दो क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं। पहला fill in the fill in the blanks नहीं था, चूज द करेक्ट आंसर, और दूसरा क्या था हमारा, सही और गलत, हमने बता दिया। चलो अब क्वेश्चन नंबर थ्री की हम बात करते हैं। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि explain the effect of, effect of. अब आप लोगों को यहाँ पर ना इसके प्रभाव बताने हैं, यानी इफेक्ट बताना है। तो पहला यहाँ पे देखिएगा क्या दिया है कि warm ocean currents on climate, यानी जो वार्म Ocean Currents होते हैं उनका क्लाइमेट पे क्या इफेक्ट होता है, चलिए उसको आप एक्सप्लेन कीजिए। तो आइए हम एक एक करके सारी चीजों को समझते हैं, ध्यान से देखते रहना, इतना बड़ा देख करके डरना नहीं है, आपको मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ ना, सुनो। चलो देखो पहला पॉइंट क्या लिखा है कि warm ocean currents affect the climate of those regions which are near to the sea, यानी जो वार्म Ocean Currents होते हैं ना, वो, वो मतलब किसको इफेक्ट करते हैं देखिएगा, तो वो उस क्लाइमेट को इफेक्ट करते हैं जो कहाँ पर होता है, वो रीजन में होता है जो ना, अ, सी के पास वाले रीजन होते हैं वहाँ पर, ठीक है। दूसरा, climate becomes warmer in cold regions where warm ocean currents flow, यानी जहाँ पर ये, ये जो वार्म Ocean Currents फ्लो करता है वहाँ का जो क्लाइमेट है ना वो कैसा हो जाता है, वार्मर हो जाता है, ठीक है। अगर वो कोल्ड रीजन है और वहाँ पे ये वार्म करंट्स फ्लो कर रहे हैं तो उसका जो ये टेम्परेचर है वो थोड़ा सा क्या हो जाएगा, बढ़ने लगेगा, ओके। फिर तीसरा point, in some reasons the amount of precipitation increases, और कुछ रीजन में ये भी हो सकता है ये Ocean Currents की वजह से, मतलब ये वार्म Ocean Currents की वजह की वजह से कि जो प्रेसिपिटेशन है वो बढ़ जाए, राइट। एग्जाम्पल आप देख लीजिएगा, तो due to the warm ocean currents flowing near western Europe, southern Alaska and Japanese coast, the strength of the winters is minimise there are and thus these places remain warmer and do not freeze in winters, ठीक है। तो ये है आप लोगों का सही जवाब, देख लीजिए ये इसका आंसर है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखिए इसको फटाफट से, फिर हम चलते हैं हमारे सेकंड क्वेश्चन पे, ठीक है। देखो इसमें हमें ज्यादा कुछ नहीं करना, यहाँ पर जो स्टेटमेंट दिया है, जैसे यहाँ पर बोला था कि warm Ocean Currents on climate, यानी वार्म Ocean Currents का क्लाइमेट के ऊपर क्या इफेक्ट होता है, बस आपको ये बताना है। तो हमने बता दिया ना, इतने सारे तो हमने इफेक्ट बताए और फिर यहाँ पे एग्जाम्पल की मदद से भी बता दिया, तो बस यही है इसका आंसर, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और अब हम बात करते हैं हमारे यहाँ पर बी की, ठीक है। तो बी यहाँ पे क्या है कि cold Ocean Currents on the movement of iceberg, यानी कि ये जो कोल्ड Ocean Currents हैं, राइट, है ना, तो इसका इफेक्ट क्या होता है on the movement of iceberg, यानी जो आइसबर्ग का मूवमेंट है उसके ऊपर इसका क्या इफेक्ट होता है। तो आइए जरा हम इसका आंसर देखते हैं, छोटा सा ही है। पहला point, due to the cold currents iceberg are carried away from the polar regions, यानी कोल्ड करंट्स की वजह से क्या होता है, जो आइसबर्ग है ना वो पोलर एरिया से दूसरे, मतलब दूसरी जगह पे चले जाता है। If such iceberg come along the marine routes, और अगर ऐसे आइसबर्ग जो है वो मरीन रूट्स में आते हैं तो फिर ये डेंजरस हो सकता है शिप्स के लिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल भी यहाँ पे दिया गया है कि टाइटेनिक शिप जो था वो डूब गया था, क्यों डूबा था, स्ट्राइकिंग विद the iceberg, यानी कि आइसबर्ग की वजह से वो डूब गया था, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हो, राइट। तो इसका इफेक्ट होता है ना हमारे मूवमेंट ऑफ आइसबर्ग पे। चलो नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन की हम बात करेंगे। क्या लिखा है कि the shape of the coast line on Ocean Currents, यानी जो कोस्ट लाइन होते हैं, राइट, कोस्ट लाइन आप जानते हो ना, कोस्ट जैसे <clears throat> जो सी रहेगा उसके किनारे वाला एरिया, राइट। तो जो कोस्ट लाइन होते हैं उसका आ, क्या लिखा है, the shape of the coast line on Ocean Currents, यानी यानी ये जो कोस्ट लाइन है इसका shape, right, shape of the ocean, shape of the coast line, coast line का शेप ऑन Ocean Currents, इसका इफेक्ट क्या होता है, चलिए बताइए। तो पहला पॉइंट यहाँ पे देखिएगा कि the direction of the Ocean current changes as per the alignment of the coast line, यानी कि जो डायरेक्शन है ओशन करंट का वो कैसे चेंज होता है, तो वो अलाइनमेंट जो है हमारे कोस्ट लाइन का, ठीक है, वो कोस्ट लाइन कैसे कैसे मुड़ा हुआ है उस हिसाब से जो ओशन करंट का डायरेक्शन है वो चेंज हो जाता है। और दूसरी चीज क्या है कि a land mass obstruct the flow of water of an ocean current and diverts its movement, यानी कि जो ये लैंड मास है ना स्टूडेंट, ये भी क्या करता है वाटर को इधर से उधर घुमाने में मतलब थोड़ी बहुत भूमिका निभाता है, राइट, ये डाइवर्ट कर देता है इसके मूवमेंट को, तो इसीलिए इसका यही इफेक्ट होता है। हमने देख लिया कि कोस्ट लाइन का Ocean Currents पे ये इफेक्ट होता है, देख लो, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब यहाँ पर हम बात करने वाले डी की, इसका आंसर काफी बड़ा दिख रहा है, कोई बात नहीं, हम आपको एक्सप्लेन करते हैं, चिंता ना करें।
ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि meeting of warm and cold, एक minute, meeting of warm and cold ocean currents, ठीक है, मतलब मीटिंग ऑफ जहाँ पर ये वार्म और कोल्ड Ocean Currents मिलते हैं, राइट। तो अब इसका इफेक्ट देखते हैं। तो पहला पॉइंट देखिएगा कि plankton, vegetation, algae etcetera which are food for the fish grow in regions where cold and warm currents meet. यानी समझिएगा, देखो जैसे कि हमने देखा था, मैंने आपको लेसन में भी एक्सप्लेन किया था कि जहाँ पर ठंडे और ये जो गर्म करंट है आकर के मिलते हैं, राइट, जहाँ पे आकर के मिलते हैं वहाँ पर इस प्रकार के जो पौधे हैं वो वहाँ पे जन्म ले लेते हैं, वो फलने फूलने लगते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, ये क्या होता है, ये मछलियों का खाना होते हैं। तो मछलियाँ यहाँ पर अपने खाने को खाने के लिए लार्ज नंबर में आती हैं और यहीं पर आकर के वो ब्रीड भी करती हैं, यानी कि वो अंडे भी देती हैं, राइट। तो इसीलिए ये क्या हो सकता है, मतलब ये बहुत यहाँ पे फिशिंग एक्टिविटी भी हमें ज़्यादा देखने के लिए मिल सकती है, राइट। यहाँ पे देखिएगा एग्जाम्पल भी दिया है कि Grand Bank near the North American coast in the Atlantic Ocean and Dogger Bank कहाँ पर है भाई, यूरोपियन कोस्ट में, right. At some places where this currents meet thick fog is form. और कई मतलब कुछ प्लेसेस पे क्या होता है जहाँ पर ये मिलते हैं ये दोनों करंट्स है ना, तो यहाँ पे थिक फॉग जो है वो फॉर्म हो जाता है। एग्जाम्पल भी यहाँ पे दिया है, देखो वार्म गल्फ स्ट्रीम और कौन सा स्ट्रीम था हमारा, गल्फ और एक और था लेब्राडोर करंट, राइट। तो ये जहाँ पर मिलते हैं वहाँ पर ये फॉग जो है वो निर्मित होता है। आप देख सकते हो एग्जांपल भी बताया गया है कि Newfoundland island island leads to the formation of dense fog, such fogs create problems for the transportation, right. तो हमसे वार्म और ये कोल्ड करंट के बारे में बोला था, हमने यहाँ पे जो इसका इफेक्ट है वो बता दिया, आप देख लो, ठीक। चलो आगे चलते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। इसमें क्या लिखा है कि the transportational capacity of Ocean Currents, मतलब जो ये ट्रांसपोर्टेशनल कैपेसिटी होता है, राइट। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि करंट भी उसी डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है और जो हमारी शिप है उसी डायरेक्शन में जा रही है, तो क्या होगा, जब शिप उधर जाएगी तो फ्लो जो करंट है वो भी तो उधर ही फ्लो कर रहा है ना, तो क्या होगा, इसकी कहीं इसको कहीं ना कहीं तो हेल्प मिलेगी ही, राइट। तो इसकी वजह से फ्यूल जो है वो हम सेव कर सकते हैं। तो देखिएगा इसका आंसर पहला point, the Ocean Currents plays a very important role in water transport. Water transport में जो Ocean Currents है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। पॉइंट नंबर दो, if transportation is done according to the flow of Ocean Currents the speed of the ship increases and the fuel is also saved. यानी कि जिस डायरेक्शन में हमारा Ocean Currents है अगर उसी डायरेक्शन में शिप भी जा रही है तो उस टाइम पे देखिएगा क्या होगा, जो शिप की स्पीड है वो बढ़ जाएगी और इसके अलावा उसका जो फ्यूल है वो भी हम सेव कर पाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें देखिएगा फोर्थ, मतलब ये अगला कहाँ गया, ये डीप Ocean Current. चलो डीप Ocean Currents के बारे में हम जल्दी से बता देते हैं प्यारे बच्चों। तो due to the thermohaline circulation, thermohaline circulation पता है ना कि पानी ऊपर आ रहा है नीचे जा रहा है, पानी ऊपर आ रहा है नीचे जा रहा है, ये हो गया थर्मोहेलिन सर्कुलेशन, ठीक है। ऐसे।
राइट। तो क्या है इसमें कि due to thermohaline circulation ocean water moves from the surface to the bottom and from bottom to the surface. यानी थर्मोहेलिन सर्कुलेशन की वजह से क्या होता है, जो नीचे वाला पानी है बॉटम वाला वो ऊपर जाता है, ऊपर वाला नीचे आता है, इस प्रकार से ये पूरा प्रोसेस चलता रहता है, राइट। तो warm water is transfer to the bottom from the surface, uh, surface and the nutrient rich cold water is circulated to the surface. यानी कहने का मतलब क्या है, देखो जो वार्म वाटर होता है, गर्म वाला पानी होता है, वो नीचे की तरफ आ जाता है और जो यहाँ पे, अ, ये न्यूट्रिएंट से भरा हुआ जो वाटर है वो ऊपर की तरफ चला जाता है। This leads to the redistribution of ocean water in, uh, water which keeps occurring, ठीक है। मतलब इसकी वजह से क्या होता है, रीडिस्ट्रीब्यूशन होता है ना ओशियन वाटर का, पानी ऊपर नीचे ऊपर नीचे यहाँ पर होते हुए जा रहा है, राइट। तो however this redistribution takes around 500 years to the complete, मतलब इसको कंप्लीट होने के लिए जो रीडिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है वाटर को, लगभग इसका होने के लिए 500 ईयर्स तक लग जाते हैं, ठीक है। तो ये है इसका आंसर, आप लोग देख सकते हो। हमने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 भी कर लिया, 2 भी कर लिया और ये देखिए हमने यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया है। अब हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। तो अब आपको क्या करना है, आपको ना इसमें ना मैप देखना है, मैप ऑफ Ocean Currents आपके टेक्स्ट बुक में देखिएगा। टेक्स्ट बुक तो अभी मैं आपको दिखा नहीं रही हूँ, मेरे पास अभी है नहीं, ठीक है। तो आप क्या करोगे, अपनी टेक्स्ट बुक में जो ओशन करंट का मैप दिया ना उसे आप लोगों को देखना है और फिर उसके बाद ये सारे क्वेश्चंस के आंसर देखते मतलब बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप ना मैप अपनी टेक्स्ट बुक से देख लेना, मैं आपको डायरेक्टली आंसर बता रही हूँ। मैप में देखोगे ना तो यहाँ पर जो भी बातें लिखी गई हैं वो आपको उधर देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलो पहला क्वेश्चन इसमें हम अ, देखते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन कि how does the Humboldt current affect the climate of the South American coast, यानी कि जो हमबोल्ट करंट होता है, आप बोलेंगे हमबोल्ट करंट कहाँ पर है, तो जब आप ये पूरा मैप देखेंगे ना, मैंने आपको बताया ना आपके टेक्स्ट बुक में जो मैप दिया गया है वहाँ पर जो आपका साउथ, साउथ क्या है, साउथ अमेरिका है ना, हाँ साउथ अमेरिकन कोस्ट, यहाँ से आपको ऐसे करके ये जो, अ, एक धारा दिखाई देगी, एक करंट दिखाई देगा, जिसका नाम क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, मेरे ख्याल से एक मिनट, हाँ हमबोल्ट करंट, राइट। आप ना अपने टेक्स्ट बुक में देखिएगा आपको मिलेगा हमबोल्ट करंट, इसका नाम होगा, राइट। तो अब इसी के बारे में बोला है कि ये कैसे साउथ अमेरिकन कोस्ट को अफेक्ट करता है, मतलब उसके क्लाइमेट को, ये आप यहाँ पर बताइए। तो चलिए फिर इसका आंसर फटाफट से हम देखते हुए चलते हैं। तो पहला पॉइंट इसमें क्या दिया है कि the Humboldt current also called the Peru current, बिल्कुल सही बात है, हमबोल्ट करंट को ना ये पेरू करंट भी कहा जाता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, राइट। तो इस कोल्ड ओशन करंट, ये क्या है, ये कोल्ड ओशन करंट है, है ना, जो कैसे फ्लो करता है, तो साउथ टू नॉर्थ, यानी साउथ से वो नॉर्थ की तरफ जाता है along the western coast of South America towards the equator, मतलब वो साउथ अमेरिका के इधर से ऐसे करके ऊपर की तरफ जाता है इक्वेटर की तरफ, ठीक है।
दूसरा पॉइंट देखिएगा, इसमें क्या लिखा हुआ है, The Humboldt Current has a considerable cooling influence to the climate of Chile, Peru and Ecuador और इक्वाडोर, ठीक है। The Humboldt Current brings fog to the nearby coast but also helps to keep the, uh, keep the coast one of the most intentionally, intentionally, intensely arid areas in the world. It is largely responsible for low precipitation and aridity of Atacama Desert in northern, uh, Chile and coastal areas of Peru and southern Ecuador, ठीक है। तो ये है आप सभी लोगों का आंसर, आप देख लेना। मैंने कहा ना ये जो आपको करंट की मैं बात कर रही थी ना, ये आपको आपके टेक्स्ट बुक में मिल जाएगा। आपके टेक्स्ट बुक में जो फिगर दिया है ना पूरे, अ, ओशियंस का, उसमें आप देखना आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे किस करंट की बात की जा रही है और वो कैसे कैसे फ्लो करती है। याद रखना वो कोल्ड करंट है, वो साउथ से नॉर्थ की तरफ जाती है, इक्वेटर की तरफ जाती है। आप ना बुक खोल करके देखना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलो ये था आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे कि in which oceans are counter equatorial currents not observe and why, यानी कि, अ, ये जो आपका काउंटर इक्वेटोरियल currents है ना, ये कहाँ पर ऑब्जर्व नहीं किए जाते और क्यों नहीं किए जाते, मतलब कौन से ओशन में। तो देखिएगा ये वाले जो आपके करंट्स है ना वो, अ, कहाँ पर नहीं ऑब्जर्व किए जाते। देखो यहाँ पे आंसर लिखा है आर्कटिक ओशन और साउदर्न ओशन में, ठीक है। तो चलो इसका डिटेल में हम पूरा आंसर देख लेते हैं कि the, the counter equatorial currents are not observe in the Arctic Ocean and Southern Ocean में ये ऑब्जर्व नहीं किए जाते हैं। ये कैसे करंट होते हैं, these are warm currents, ये वार्म करंट्स होते हैं और ये कहाँ पर पाए जाते हैं, near the equator. As Arctic Ocean and Southern Ocean ये क्या है, are located near the poles, है ना। अगर आप ऐसे, ऐसे अपना मैप देखोगे ना आपके टेक्स्ट बुक में तो आपको समझ आएगा आर्कटिक ओशियन यहाँ पर है, साउदर्न ओशियन यहाँ पर है, है ना। तो ये देखो इक्वेटोरियल मतलब इक्वेटर से कितना दूरी पे है, वो पोल्स के पास लोकेटेड है ना। So counter equatorial currents are not observe here, इसीलिए यहाँ पर जो ये हमारे करंट्स हैं काउंटर इक्वेटोरियल currents, ये यहाँ पे ऑब्जर्व नहीं किए जाते, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which currents are absent in northern part of Indian Ocean and why, यानी कौन से ऐसे करंट्स हैं जो कहाँ पे, अ, एब्सेंट होते हैं northern part of the Indian Ocean, यानी जो हमारा इंडियन ओशियन है ना प्यारे बच्चों, इंडियन, ठीक है, ये जैसे मेरा भारत, ठीक है, और यहाँ पे होता है हमारा इंडियन ओशियन, राइट। तो, अ, northern part of the Indian Ocean, Indian Ocean का जो नॉर्दर्न पार्ट होता है, यानी ये उप-, ये ऊपर वाला जो हिस्सा होता है, क्योंकि नीचे जाओगे तो साउथ वाला हिस्सा हो जाएगा। आपको दिशाओं के बारे में पता है ना, ये होता है हमारा नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट और ये होता है वेस्ट, ठीक है। तो जो नॉर्दर्न वाला साइड है प्यारे बच्चों, राइट, तो, अ, यहाँ पे कौन सा करंट जो है वो एब्सेंट होता है एंड वाई। तो इसका आंसर देखेंगे फटाक से। Cold currents are absent in the northern part of Indian Ocean. जानते हो जो हमारा नॉर्दर्न पार्ट होता है इंडियन ओशन का, यानी जो ऊपर वाला पार्ट होता है, वहाँ पे कोल्ड करंट जो है वो क्या होता है, एब्सेंट होते हैं। वाई?
इसका रीजन बता दो क्यों ऐसा होता है। तो as this region lies in tropical zone with high temperatures, यानी कि ये वाला जो रीजन है ना, ये जो इंडियन ओशियन का ये जो नॉर्थ वाला रीजन है, है ना, ये ट्रॉपिकल जोन में आता है क्योंकि इक्वेटर के पास वाला एरिया है और हमें पता है कि इक्वेटर पे कितनी गर्मी होती है, है ना, उसका टेम्परेचर भी ज्यादा होता है। और ये क्या है, ये लैंड लॉक रीजन भी है। लैंड लॉक का मतलब क्या हुआ कि अगर आप यहाँ से ऊपर की तरफ जाओगे आपको समुद्र नहीं मिलेगा, बल्कि आपको लैंड मिलेगा, है ना, पूरा आपको एशिया कंटिनेंट देखने के लिए मिलेगा। सो that it happens, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, छोटा सा ही है कि in which region do the cold and warm ocean currents meet, मतलब कौन से ऐसा रीजन है जहाँ पर वार्म ओशन करंट और ये जो कोल्ड ओशन करंट है वो मिलते हैं। तो देख लीजिए इसका answer, the warm and cold ocean currents meet in the mid latitude region, मतलब जो मिड लैटिट्यूड रीजन होता है बीच वाला, वहाँ पर ये दोनों करंट जो है वो आकर के मिलते हैं, ठीक है। तो ये था इसका आंसर, आप देख सकते हो। अब हम बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव की, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। यहाँ पे आप कुछ क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं, उनके आंसर आप सभी लोगों को पूरा डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन करते हुए बताना है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, इसमें क्या लिखा है कि what are the reason responsible for the formation of deep ocean currents, यानी जो डीप ओशन करंट्स है ना, इसके लिए कौन से फैक्टर्स ऐसे हैं जो रिस्पॉन्सिबल है, किसकी वजह से हमें ये देखने के लिए मिलता है, भाई बताना है इसका आंसर। तो चलो देखते हैं, इसका आंसर थोड़ा सा आपको बड़ा दिखेगा, पर इसका आंसर बड़ा है तो आपको लिखना तो पड़ेगा, है ना। ब-, मैं बस इतना कर सकती हूँ कि आपको इसे अच्छे से समझा सकती हूँ ताकि एग्जाम में जब आप जाओ तो समझी हुई बात आपको याद रहे और आप लिख पाओ, ठीक है। तो आइए हम एक एक करके सारी चीजों को देखते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर क्या दिया है आप सभी लोग देखिएगा। पहला पॉइंट है कि deep ocean currents are found beyond the depth of 500 metres, this currents flow till the sea bed of the ocean. मतलब क्या हुआ इसका कि जो हमारा ये डीप ओशन करंट है वो 500 मीटर के नीचे जब जाओगे तब जाके आपको ये डीप ओशन करंट देखने के लिए मिलेगा, है ना। और ये क्या होता है, ये ना जो सी बेड होता है वहाँ तक ये फ्लो करते हैं and they flow like rivers continuously below the surface of the sea, यानी जो, अ, सी का सरफेस है उसके अंदर में वो क्या होता है, कंटिन्यूअसली फ्लो करते रहते हैं, ठीक है, नदी के जैसे, जैसे नदी हमेशा बहती रहती है, रिवर हमेशा बहती रहती है, वैसे ये भी बहते रहते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे दूसरा पॉइंट देखिएगा कि these currents are formed due to differences in temperature and density of water in different parts of the ocean which is called as the thermohaline circulation. यानी कि, अ, ये जो करंट्स है ना वो कैसे फॉर्म होते हैं, तो डिफरेंस की वजह से। किसमें डिफरेंस होता है, temperature and density of water, ठीक है। मतलब ओशन के अलग अलग पार्ट्स में जब ये डिफरेंसेस होते हैं ना तब जाके हमें ये सर्कुलेशन देखने के लिए मिलता है और इसको हम क्या कहते हैं, थर्मोहेलिन सर्कुलेशन कहते हैं। तीसरी बात क्या है कि the difference in temperature of various parts of ocean is the major reason behind the deep sea currents, यानी डीप सी करंट के, अ, करंट के पीछे का मेजर रीजन यानी मेन जो कारण है वो क्या है, वो यही है। क्या है बच्चों, तो ये जो टेम्परेचर में चेंजेस हम देख रहे हैं यही है, और डेंसिटी, राइट। और यहाँ पे देखिएगा, हम्म, ये देखिए चौथा point, warm water has lower salinity, यानी जो हमारा वार्म वाटर होता है ना उसकी सैलिनिटी कैसी होती है भाई, लोअर, ये होती है, लोअर होती है। एंड डेंसिटी भी। Such water comes to the surface of the sea, और ऐसा पानी क्या होता है वो सरफेस के ऊपर आ जाता है, और जो कोल्ड वाटर है विथ हाई डेंसिटी वो नीचे की तरफ चला जाता है। And this movement causes the deep sea water currents, और इसकी वजह से ये जो मूवमेंट हो रहा है, पानी ऊपर नीचे जो हो रहा है, इसकी वजह से डीप सी करंट जो है वो फॉर्म होते हैं हमारे समुद्र के अंदर। The surface water near Greenland and Europe moves to the more depths. देखो यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया है, है ना, यूरोप और वहाँ पे ग्रीनलैंड के आसपास वाला एरिया, वहाँ पे ये करंट जो है वो पूरा नीचे तक फ्लो करते हैं। These water moves to the Antarctic, Antarctica at these depths, यानी वो गहराई में होते हुए जो अंटार्कटिका है वहाँ पे वो पहुँच जाते हैं। Later the water moves to the surface, this type of movement is also known as conveyor belt. ठीक है, तो ये है इसका आंसर, आप देख सकते हो। रुको, हम्म, तो ये पहले यहाँ से लेकर के यहाँ तक लिख लेना, ओके, और फिर लास्ट में ये भी लिख लेना, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। वैसे इसकी पीडीएफ तो मिल जाएगी, पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी मैंने आपको बताया, हमारा जो Telegram चैनल है ना उससे जुड़ जाना, आपको वहाँ पर ना इसकी पीडीएफ आसानी से मिल जाएगी, तो चिंता वाली कोई बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि what is the reason behind the dynamics of the ocean water, यानी कि जो ओशियन वाटर है ना प्यारे बच्चों, मतलब वो क्या होता है उसके अंदर अगर आप देखोगे तो उसके अंदर हमेशा गति होती रहती है, राइट। तो अब इसके पीछे का कारण क्या है बच्चे लोग, तो इसके पीछे का कारण देखो यहाँ पे हमने कुछ लिखा हुआ है, थोड़ा इसको हम समझते हैं। रीजन कौन कौन से है, पहला तो यहाँ पे हो सकता है differences in temperature and density, यानी जब टेम्परेचर और डेंसिटी में डिफरेंस होता है तब जाके ये हमें, जो Ocean Currents है वो हमें देखने के लिए मिल सकते हैं, राइट। फिर Ocean करंट में जो हलचल होती है वो देखने के लिए मिलेगा। प्लानिटरी विंड्स, प्लानिटरी विंड्स आप लोगों ने देखा था ना, ईस्टर्लीज वेस्टर्लीज होता है, है ना, ईस्टर्लीज ईस्ट से बहता है, वेस्टर्लीज वेस्ट से बहता है, राइट। और ये इस तरफ से बहते हैं और ये भी हमारे जो ओशन का पानी है उसको अफेक्ट करते हैं। फिर यहाँ पे देखो rotation of the earth, earth की रोटेशन की वजह से भी हमें जो Ocean Currents है वो देखने के लिए मिलते हैं, बराबर। फिर यहाँ पे अगला हो जाएगा कंटिनेंटल स्ट्रक्चर, और लास्ट में और कुछ होगा क्या, जरा मैं देख लूं, लास्ट में बस इतना ही होगा, ठीक है। तो तीन यहाँ पे चार, ठीक है, चार मेन मुद्दे हैं जिसके कारण ये सब कुछ हो सकता है। कंटिनेंटल स्ट्रक्चर, ठीक है, कंटिनेंटल स्ट्रक्चर के ऊपर भी डिपेंड करता है बच्चे लोग Ocean Currents, राइट। देखो the direction of the ocean current changes as per the alignment of the coast line, coast line का अलाइनमेंट कैसा है इस हिसाब से जो डायरेक्शन है Ocean Currents का वो चेंज हो सकता है, ठीक है। रोटेशन ऑफ द अर्थ, अब देखो अर्थ के रोटेशन की वजह से क्या होता है, जैसे हमारा जो अर्थ है वो वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है, वो रोटेट होता रहता है। अब रोटेट होने की वजह से क्या होता है प्यारे बच्चों, जो Ocean Currents है ना वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, जैसे देखो ये हमारा अर्थ है तो इसका ये है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ये है साउदर्न हेमिस्फीयर। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो Ocean करंट है ना वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है, जबकि यहाँ पर साउदर्न साउदर्न ओशन में वो एंटी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर अभी मैं आपको वही दूसरे का ही आंसर बता रही थी, और यहाँ पे एक और था ना, कहाँ गया, प्लानिटरी विंड्स, ठीक है। प्लानिटरी विंड्स में भी देखो ईस्टलीज होती है, वेस्टलीज होती है, तो ये भी उसको अफेक्ट करेंगे क्योंकि जिस तरफ से ये बहेगी है ना, तो पानी जो है समुद्र का वो भी तो थोड़ा बहुत उससे प्रभावित होगा, तो यहाँ पे उसी का एक्सप्लेनेशन दिया है। और फिर उसके बाद यहाँ पे एक और फैक्टर दिया गया था, जरा मैं देख लूँ क्या था, difference in temperature and density. जब डेंसिटी और टेम्परेचर में डिफरेंसेस होंगे तभी भी हमें उसमें हलचल देखने के लिए मिलेगी। तो आप इसको पढ़ लेना, आप समझ जाओगे, सब कुछ बहुत ही आसान है। चलो आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, यानी सी की। एक तो सी है, फिर यहाँ पर डी है, उसके बाद आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। चलो देखते हैं सी। इसमें लिखा है कि how do winds give direction to the ocean currents, यानी किस प्रकार से जो ये विंड्स है ना वो Ocean currents को डायरेक्शन देते हैं, वो आपको बताना है। तो चलिए समझते हैं पहला पॉइंट कि the horizontal flow of ocean water give rise to warm and cold currents. These currents are push to are push to long distances by the planetary winds. यानी होता क्या है प्यारे बच्चों, सुनिए ध्यान से, जैसे हॉरिजॉन्टल फ्लो जो होता है ओशनिक वाटर का, है ना, इसकी वजह से क्या होता है, वार्म और जो कोल्ड करंट्स है वो यहाँ पे फॉर्म होते हैं, बराबर। और ये जो आपके करंट्स है ना वो क्या होते हैं, वो मतलब मूव करते हैं ओनली because of, मतलब ये किसके द्वारा मूव करते हैं, प्लानिटरी विंड्स के द्वारा, ठीक है। Under the influence of the westerlies. अब देखो जो हमारा वेस्टलीज होता है जो वेस्ट से बहता है, राइट, तो वेस्टलीज के इफेक्ट में क्या होता है, इन्फ्लुएंस में क्या होता है देखिएगा, in the mid latitude in the mid latitudes the ocean currents flow from, ocean currents कैसे फ्लो करता है प्यारे बच्चों, west to west, west to east, but near the equator they flow from, from east to west, ठीक है, and this leads to circular pattern. फिर यहाँ पे तीसरा जो इसका पॉइंट है देखिएगा, तीसरा पॉइंट क्या है देखेंगे, the monsoon winds influence the Indian Ocean tremendously, these winds change, these winds change their direction according to the season. मतलब जो मानसून विंड्स होते हैं वो क्या करते हैं, इंडियन ओशन को जो मतलब उसका करंट है आप समझिएगा, उसको भी ये इन्फ्लुएंस करते हैं और ये सीजन के हिसाब से चेंज भी होते रहते हैं, हम लोगों ने लेसन में देखा था, ठीक है। अगर जिन भी बच्चों ने, मैं सच्ची बता रही हूँ, जिन भी बच्चों ने लेसन को अच्छे से पढ़ा होगा उनको ये सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। चौथा पॉइंट देखिएगा कि in the northern part of the Indian Ocean, यानी इंडियन ओशन का जो नॉर्दर्न पार्ट होता है वो समर में, ये भी हमने देखा था डू you know में था शायद से, ठीक है। तो क्या होता है कि यहाँ पे जो करंट्स है ना वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करता है और विंटर में मतलब इसका अपोजिट हो जाता है, ठीक है। क्यों होता है, due to the reversal of monsoon, ठीक है। मानसून क्या होता है, वापस जाते रहते हैं ना, तो इसीलिए in this way the winds give direction to ocean currents. तो इस प्रकार से जो हमारे विंड्स है वो क्या करते हैं, Ocean currents को डायरेक्शन देते हैं, एक दिशा देते हैं कि किस प्रकार से उसको बहना है, ठीक। चलो यहाँ पे अब अंतिम क्वेश्चन देखेंगे कि why do the ports in the Indian coast of Canada freeze in winter यानी कि जो कोस्ट है हमारा कहाँ का? आ, ये ईस्टर्न कोस्ट ऑफ़ कनाडा है ना, वो क्या होता है, वो विंटर सीज़न में यानी ठंडियों के सीज़न में क्यों वो फ्रीज हो जाता है, क्यों वो जम जाते हैं, तो इसका कारण बताइएगा। तो चलिए इसका आंसर फटाफट से देखते हैं। पहला point the eastern coast of Canada, जो कनाडा का ईस्टर्न कोस्ट है, है ना, वो वो ये लेब्राडोर करंट के cold Labrador cold Labrador current के इन्फ्लुएंस में आता है, उसके इफ़ेक्ट में आ जाता है। दूसरा point the cold Labrador current transport icebergs from glaciers of Greenland south Greenland southwards यानी होता क्या है देखिएगा, ये जो कोल्ड लेब्राडोर करंट है ना प्यारे बच्चों, जब वो जाते हैं तो अपने साथ बड़े बड़े जो बर्फ़ के टुकड़े होते हैं ना, उनको भी बहा करके लेकर के चले जाते हैं। Right also in winter uh, due to the flow of cold Labrador current near the eastern coast of Canada the intensity of winter increases. यानी देखिएगा विंटर में क्या होता है प्यारे बच्चों कि ये जो कोल्ड लेब्राडोर करंट है अब ये बहते जा रहा है है ना, तो ये कनाडा का जो ईस्टर्न कोस्ट है बराबर, तो इसकी वजह से क्या होता है जब ये वहाँ पे बह करके जाता है ना, तो जो विंटर है, इंटर विंटर की जो इंटेंसिटी है, उसकी जो तीव्रता है वो बढ़ जाती है। Therefore the parts in the eastern coast of Canada freeze in winter. इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पर जो हमारे पोर्ट्स हैं, एक minute, the parts in the ocean, एक मिनट, यहाँ पे ना पोर्ट्स आएगा, ठीक है, यहाँ पर बच्चों पोर्ट्स आएगा, मैं इधर ठीक कर देती हूँ, चिंता ना करो, ठीक है। आ, आ, कहाँ गया ये पोर्ट्स आएगा, इधर पार्ट्स लिखा हुआ है, आप देख लो। हम्म, चलिए मैं लिख देती हूँ, और ये पीडीएफ जब आपको दी जाएगी तो वहाँ पर आपको ये ठीक किया हुआ मिल जाएगा पोर्ट्स, राइट। तो ये है इसका आंसर, देख लीजिए अच्छे से, और, और अगर कुछ समझना है तो यस बताना जरूर कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर हमने देख लिए। यहाँ पर आपका जो फिफ्थ चैप्टर था ये होता है कंप्लीट, इसके एक्सप्लेनेशन देखो आपका जो geography है ना उसका हर एक लेसन का एक्सप्लेनेशन का वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, as well as question answers भी अपलोड हो चुके हैं, तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप लोग सारे वीडियोस देख सकते हो। और इतना ही नहीं, आपका सिविक्स भी कंप्लीटेड है और भी जो आपके दूसरे सब्जेक्ट्स हैं वो भी हमने कंप्लीट किए हुए हैं। तो बस बच्चों आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए, कुछ डाउट रहे तो यस मुझसे आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को नमस्ते।